Rajasthan विधानसभा चुनाव में 2023 को लेकर सट्टा बाजार क्या कुछ कह रहा है। सट्टा बाजार की सूत्रों की अगर माने तो जिस प्रकार से लगातार जो है Opinion poll सर्वे आया, उसी के साथ बताया जा रहा है अभी सट्टा बाजार, हमारे सूत्र ये बता रहे हैं अभी सट्टा बाजार भी उसका भी एक सर्वे आ चुका है और उस सर्वे में जो है उसने क्या कुछ बताया, यानी ये सर्वे थोड़ा सा पंद्रह दिन पहले का बताया जा रहा है, लेकिन फिलहाल इस सर्वे में जिस प्रकार से आंकड़े दिए गए हैं, आप इस पूरी वीडियो को ध्यान से देखिएगा, इसमें सारी चीज़ें होंगी भी कौन सी पार्टी को किस विधानसभा सीट से जो है विजयी हो रही है और किस ज़िले से कितनी सीटें जो है वो कौन सी पार्टी लेकर जाएगी। और कांग्रेस और BJP में आखिरी में हम आपको वो टोटल आंकड़ा दिखाएंगे भी आखिर में सरकार किसकी बन रही है। तमाम चीज़ें आप देखने के लिए इस चैनल पे बने रहिएगा और हाँ, अगर चैनल पे नए हो तो बेल आइकन का बटन दबा दें और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें ताकि आपको हर अपडेट मिलते रहें। आज का हमारा सवाल है भी राजस्थान की राजधानी कौन सी है। कमेंट बॉक्स में अपनी जो है ये उत्तर दीजिएगा और इसके साथ ही आप जिस विधानसभा से हैं और उस विधानसभा में कौन सी पार्टी जीत रही है वो भी ज़रूर बताइएगा। चलिए शुरू करते हैं। जैसे कि राजस्थान में आप सबको पता है कि अब ज़िले जो हैं सीधे तैंतीस से बढ़कर जो हैं पचास हो चुके हैं। पचास ज़िलों के साथ ही संभाग भी बढ़कर अब दस हो चुके हैं। अगर पचास ज़िलों और दस संभाग की अगर बात करूं और विधानसभा सीटें अभी भी, पहले भी दो सौ थी, अभी भी दो सौ है, हालांकि विधानसभा सीटों में कोई फ़र्क नहीं पड़ा है। अब सबसे पहले मैं सीकर संभाग की बात करूंगा तो सीकर संभाग में फ़िलहाल चार ज़िले हैं और इक्कीस सीटें हैं। उन चार ज़िलों और इक्कीस सीटों की अगर बात करूं तो इंडियन नेशनल कांग्रेस यानी आईएनसी को सात से नौ सीटें जो है वो सट्टा बाजार इस बात का अनुमान लगा रहा है अभी सात से नौ सीटें जो हैं वो इंडियन नेशनल कांग्रेस को मिल सकती है। और BJP की अगर बात करूँ यानी भाजपा ग्यारह से तेरह सीटें जो है सीकर से लेके जा सकती हैं और वहीं अन्य पार्टियां जो है वो भी यहाँ से जीरो से एक सीट जो है वो ले सकती हैं। यानी इक्कीस सीटों में भी यहाँ पर सीकर जो संभाग है उसमें BJP जो है आगे बढ़ती हुई नज़र आ रही है और कांग्रेस जो है पीछे जा रही है। वहीं अगर मैं दूसरे संभाग बीकानेर संभाग की बात करूं तो बीकानेर संभाग में भी चार ज़िले हैं फ़िलहाल और अठारह करीबन सीटें हैं। और अठारह सीटों और चार ज़िलों की अगर बात करूं तो इंडियन नेशनल कांग्रेस के खाते में सट्टा बाज़ार जो है छः से आठ सीटें दिखा रहा है। और वहीं अगर BJP की बात करूं तो नौ से ग्यारह सीटें जो हैं वो सट्टा बाज़ार BJP की दिखा रहा है। यहाँ पर भी बीकानेर संभाग में भी BJP जो है इंडियन नेशनल कांग्रेस को मात देती हुई सट्टा बाज़ार में नज़र आ रही है। वहीं अन्य की बात करूं तो अन्य भी एक सीट जो है वो दिखा रही है। अब अगर मैं अजमेर संभाग की बात करूं तो हम अजमेर संभाग में फ़िलहाल सात ज़िले हैं। सात ज़िलों में करीबन बारह सॉरी बाईस सीटें हैं और बाईस सीटें और सात ज़िलों की अगर बात करूं तो सट्टा बाज़ार जो है इंडियन नेशनल कांग्रेस को दस से बारह सीटें दे रहा है और BJP को जो है आठ से दस सीटें दे रहा है। वहीं अन्य जो है यहाँ पर अब एक से बढ़कर दो सीटें जो है इस संभाग में ले जा सकता है। अब अगर इन सारों की बात करें तो इस अजमेर संभाग में कहीं ना कहीं कांग्रेस का दबदबा थोड़ा सा मजबूत है और BJP जो है तो हल्की सी पीछे नज़र आ रही है। तो यहाँ पर अजमेर संभाग में जो है कांग्रेस अच्छा काम कर सकती है सट्टा बाज़ार की माने तो। वहीं अगले संभाग भरतपुर संभाग की अगर बात करूँ तो भरतपुर संभाग में छः ज़िले हैं, छः ज़िलों में उन्नीस सीटें हैं और अगर छः ज़िले और उन्नीस सीटों की बात करें तो इंडियन नेशनल कांग्रेस जो है वो दो से चार सीटें, यानी भरतपुर संभाग में कांग्रेस बहुत कमज़ोर रहने वाली है। उन्नीस सीटों में महज दो से चार सीटें जो है वो कांग्रेस के खाते में जा सकती है। तो वहीं BJP यानी Bharatiya Janata Party की अगर बात करें तो चौदह से सोलह सीटें, यानी यहाँ पर बहुत बड़े बहुमत के आंकड़ों के साथ भरतपुर संभाग में जो है BJP आगे बढ़ रही है। और वहीं अन्य की अगर बात करें तो एक सीट आएगी, यानी भरतपुर संभाग की बात करें तो भाजपा पूर्णतः से कांग्रेस को पछाड़ती हुई सट्टा बाजार में नजर आ रही है। वहीं अगले संभाग अगर कोटा की बात करें तो कोटा में करीबन चार ज़िले हैं, चार ज़िलों के अलावा सत्रह सीटें हैं यानी चार ज़िलों में, और इन चार ज़िलों की सत्रह सीटों की अगर बात करूँ तो सट्टा बाजार जो है इंडियन नेशनल कांग्रेस को दो से चार सीट और BJP को तेरह से पंद्रह सीट, यानी भरतपुर जैसा हाल ही कोटा में नज़र आ रहा है। कोटा में भी जो है कांग्रेस दो से चार सीटों पर सिमटती हुई सट्टा बाजार में नज़र आ रही है। तो वहीं अगर भाजपा की अगर बात करूं तो तेरह से पंद्रह सीटें जो हैं वो ले जा सकती है, यानी कांग्रेस जहां दो से चार है, भाजपा तेरह से पंद्रह है। और अन्य की बात करें तो जीरो से एक सीट अन्य जीरो भी ला सकती है और एक सीट भी कहीं ना कहीं अन्य ले जा सकती है। तो कोटा संभाग में भी भाजपा जो है कांग्रेस का सुपड़ा साफ करती हुई नजर आ रही है। वहीं जोधपुर संभाग की बात करें तो जोधपुर संभाग में करीबन छः ज़िले हैं, छः ज़िलों में उन्नीस सीटें हैं। और अगर छः ज़िलों की उन्नीस सीटों की जोधपुर संभाग की बात करें तो इंडियन नेशनल कांग्रेस को सात से नौ सीटें मिलती हुई नजर आ रही है। तो वहीं BJP को नौ से ग्यारह सीटें जो है वो सट्टा बाजार देता हुआ दिखाई दे रहा है। वहीं अन्य की बात करें तो अन्य के खाते में एक सीट जो है वो इस संभाग से जा सकती है। जोधपुर संभाग में कहीं ना कहीं आंकड़ा लगभग थोड़ा ही अंतर है, यानी हालांकि फिर भी इंडियन नेशनल कांग्रेस जो है यानी कांग्रेस जो है वो BJP के मुकाबले पिछड़ती हुई नज़र आ रही है। वहीं अगले संभाग यानी पाली संभाग की अगर बात करें तो पाली संभाग में करीबन चार ज़िले हैं, चार ज़िलों में चौदह सीटें हैं और चार ज़िलों की चौदह सीटों की अगर बात करूं तो सट्टा बाजार जो है इंडियन नेशनल कांग्रेस को तीन से पाँच सीटें, यानी पाली संभाग में कांग्रेस के खाते में तीन से पाँच सीटें जा सकती हैं। वहीं BJP की अगर बात करूं तो BJP के खाते में आठ से दस सीटें जा सकती हैं और वहीं अन्य की बात करें तो एक सीट जो है अन्य के खाते में जा सकती है। इस पाली संभाग में भी आठ से दस सीटें जहां BJP के खाते में, कांग्रेस के खाते में महज तीन से पाँच सीटें, तो इसमें पाली संभाग में भी BJP बहुत आगे आती हुई नज़र आ रही है और कांग्रेस जो है पिछड़ती हुई नज़र आ रही है सट्टा बाजार की माने तो। वहीं अगले उदयपुर संभाग की अगर बात करें तो उदयपुर संभाग में पाँच ज़िले आते हैं, पाँच ज़िलों में चौबीस सीटें हैं। अगर पाँच ज़िलों की चौबीस सीटों की अगर बात करें तो इसमें जो इंडियन नेशनल कांग्रेस के खाते में जो है सात से नौ सीटें वे आती हुई नज़र आ रही है, तो वहीं BJP के खाते में सोलह से अठारह सीटें नज़र आ रही हैं। वहीं अदर यानी अन्य की बात करें तो एक सीट है, इसमें भी उदयपुर संभाग में पूर्णतः से ऐसा लग रहा है जैसे इंडियन नेशनल कांग्रेस को पछाड़ कर BJP भारी बहुमत के साथ जो है इस संभाग में सीटें लाने वाली है और चीज़ सीधा सा सीधा नुकसान जो है उदयपुर संभाग में कांग्रेस को होने वाला है। वहीं अगले संभाग बांसवाड़ा की अगर मैं बात करूँ तो बांसवाड़ा में तीन ज़िले हैं, तीन ज़िलों में ग्यारह सीटें हैं।
तीन जिलों की ग्यारह सीटों की अगर बात करूँ तो इंडियन नेशनल कांग्रेस के खाते में पाँच से सात सीटें आती हुई नज़र आ रही है और BJP के खाते में चार से छः सीटें और अगर अन्य की बात करें तो जीरो से एक सीट आ सकती है। तो अब इस सट्टा बाज़ार के आंकड़ों की अगर माने तो यहाँ बांसवाड़ा में कहीं ना कहीं इंडियन नेशनल कांग्रेस यानी कांग्रेस मजबूती में है और BJP हल्की सी पीछे है। हालांकि कांटे की टक्कर बांसवाड़ा में रहेगी सभी सीटों पर, तो कहीं ना कहीं बराबर की जो सीटें हैं वो बांसवाड़ा संभाग में हो भी सकती है और हालांकि सट्टा बाज़ार जो है कांग्रेस को आगे दिखा रहा है। वहीं आखिरी संभाग अगर जयपुर की मैं बात करूं तो जयपुर में सात ज़िले हैं और पैंतीस सीटें हैं। सात ज़िले और पैंतीस सीटों की अगर सट्टा बाज़ार की माने तो इंडियन नेशनल कांग्रेस के खाते में तेरह से पंद्रह सीटें आती हुई नज़र आ रही है और वहीं अगर भाजपा की अगर बात करूँ तो अठारह से बीस सीटें जो हैं वो भाजपा के खाते में जा सकती है। और इन पैंतीस सीटों में अन्य की अगर बात करूँ तो जीरो से दो सीटें, यानी अन्य चाहे उसमें अन्य पार्टी ले लो या निर्दलीय ले लो, जीरो से दो सीटें जो हैं वो जीरो भी रह सकती है और दो सीटों तक जो है वो अन्य जो लोग हैं आ सकते हैं। यानी जयपुर सबसे बड़े संभाग में, जहां पर जयपुर में प्रदेश की राजधानी है, उस राजधानी में जो है भाजपा जो है सीधे तौर पर सेंध मारती हुई नज़र आ रही है। तो वहाँ पर राजधानी के आसपास और राजधानी की जो पैंतीस सीटें हैं उसमें जो है वो भाजपा बहुत बड़ी पार्टी बनकर उभर सकती है। और अगर इन तमाम आंकड़ों के एनालिसिस की अगर माने, अगर इन तमाम आंकड़ों को देखें जो सट्टा बाज़ार के जो आंकड़े सूत्रों के हवाले से सामने आ रहे हैं, जो कई मीडिया प्लेटफॉर्म पर चल चुके हैं, तो अगर उनकी बात करें तो इंडियन नेशनल कांग्रेस जो है वो सीधे तौर पर बासठ से बेहतर सीटें टोटल जो है पूरे प्रदेश में लेती हुई नज़र आ रही है। और इसके अलावा भाजपा की अगर बात करें तो 110 से 120 सीटें, और इससे साफ होता है भी भाजपा जो है Rajasthan में नेक्स्ट सरकार बन बनाती हुई नज़र आ रही है। और अदर की अगर बात करूं तो नौ से बारह सीटें जो है अब की बार अदर पार्टियां कहें, निर्दलीय कहें या अन्य जो कैंडिडेट है वो भी नौ से बारह जो है वो व्यक्ति जीत कर आ सकते हैं। लेकिन BJP जिस जादुई आंकड़े की बात कर रहे हैं एक सौ एक का आंकड़ा, उससे कहीं ना कहीं नौ से बीस सीटें जो है, नौ से उन्नीस सीटें जो हैं वो ज़्यादा लेती हुई नज़र आ रही है। तो इस सट्टा बाज़ार की भविष्यवाणी को माने या इस सट्टा बाज़ार को माने तो कहीं ना कहीं भाजपा की सरकार जो है पूर्ण बहुमत के साथ बन रही है। अब कमेंट बॉक्स में अपनी राय दीजिएगा, आपके अनुसार आप जिस ज़िले से हैं, जिस संभाग से हैं, आपके अनुसार आपके क्षेत्र में कितनी सीटें किस पार्टी को मिल रही है और इस सट्टा बाज़ार से आप कितनी पूर्णतः सहमत हैं या नहीं हैं, क्योंकि ये सूत्रों के हवाले से ये खबरें आई हैं। आपको ये खबर कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अपनी राय दीजिएगा और अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन दबाएं। आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।